तो अगर आप बना चुके हैं भाई मटन करी और आप बना चुके हैं मटन मसाला और ढूंढ रहे हैं एक मटन की ऐसी ज़बरदस्त रेसिपी जो आप घर पे बनाएं तो सब आपकी तारीफ़ करते रह जाएं, तो आज मैं आपके लिए लाया हूँ भाई मटन भुना की रेसिपी। इस रेसिपी के साथ जो है बहुत सारे सीक्रेट्स और टिप्स भी लेके आया हूँ। बहुत ही सिंपल एंड ईजी रेसिपी है, तो वीडियो को पूरा देखिएगा। तो चलिए अब इस मटन भुना की रेसिपी को हम शुरू करते हैं। तो मटन भुना बनाने की सबसे पहली प्रोसेस ये है कि आपको एक लेना है एक प्रेशर कुकर, इसके अंदर जो है एक करची ऑयल ऐड कर देना है और उसके बाद जो है हमें यहाँ पे काफ़ी ढेर सारे खड़े मसालों की ज़रूरत पड़ेगी। जैसे एक बड़ा चम्मच यहाँ पे मेरे पास काली मिर्च है, आधा छोटा चम्मच जो है यहाँ पे लौंग है, 2 जो है दालचीनी है, 2 तेज़पत्ते, 2 काली वाली इलायची है, एक बड़ी Javitri और 2 चक्री के फूल हैं। इनको जो है गरम तेल में ऐड करना है आपको। और अगर आपके पास इनमें से कोई मसाले नहीं हो तो कोई दिक्कत की बात नहीं है, बस आपको एक चीज़ ध्यान रखनी है कि आप इन मसालों को पहले तेल में अच्छी तरीके से भूनें, आधा मिनट के लिए भूनिएगा। उसके बाद जो है हम नेक्स्ट स्टेप पे आएंगे। तो यहाँ पे जो है मेरे पास है 2 बड़े चम्मच अदरक और लहसुन का पेस्ट, तो इसको जो है आपको ऐड करना है भाई गरम तेल के अंदर और इन्हें जो है अच्छी तरीके से भूनना है जब तक अदरक लहसुन का कच्चापन ख़त्म नहीं हो जाता। जब आप ये स्टेप पूरा कर लें तो भाई आज मैं बना रहा हूँ 1 किलो मटन का bhuna mutton gosht. तो इस मटन को जो है मैंने अच्छी तरीके से क्लीन एंड वॉश कर लिया था। उसके बाद जो है मैंने इसका सारा पानी निकाल दिया है और मटन को जो है प्रेशर कुकर के अंदर अब मैं ऐड कर देता हूँ। और ऐड करने के बाद अच्छी तरीके से हम इसे कम से कम 3 से 4 मिनट प्रेशर कुकर में ही पकाएंगे ताकि ये जो है अच्छी तरीके से भुन जाए और सारे के सारे फ्लेवर्स जो है हमारे प्रेशर कुकर के अंदर रहें। अब जो है यहाँ पे हमने 4 से 5 मिनट मटन को पका लिया है। तो भाई यहाँ पे मैंने 8 से 10 पीसेस लहसुन के ऐड कर दिए हैं, थोड़ा सा जो है हरा धनिया ऐड कर दिया है और एक बड़ा चम्मच जो है मैंने नमक ऐड कर दिया है। बस अब जो है यहाँ पे हमें इसे अच्छी तरीके से मिक्स करना। उसके बाद जो है हम इसके अंदर पानी ऐड करेंगे। तो पानी जो है यहाँ पे मैंने ऐड किया है भाई 2 कटोरी। तो कटोरी जो है मैंने उसका मेजरमेंट बिल्कुल सही लिया था। आपसे भी एक रिक्वेस्ट है कि भाई मटन में पानी भले ही थोड़ा सा ज़्यादा हो जाए लेकिन कम नहीं होना चाहिए, वरना मटन जो है वो जल भी सकता है। तो भाई आप 2 कटोरी कम से कम पानी ऐड करिएगा। उसके बाद मैंने इसे मिक्स कर दिया और फाइनली जो है मैं इसे अब प्रेशर कुक करूँगा। तो प्रेशर कुक करना है भाई आपको 2 विसल्स हाई फ्लेम पे, 2 विसल्स लो फ्लेम पे, या इस अंदाजे से कि भाई आपका मटन पक नहीं जाए। यहाँ पे टोटल जो है मैंने प्रेशर कुकर को 18 मिनट पकाया और जब तक ठंडा नहीं हुआ तब तक खोला नहीं है इसे। तो अब चलिए bhuna mutton की ग्रेवी बनाते हैं। उसके लिए यहाँ पे मैंने एक हांडी ली है और हांडी के अंदर मैंने सबसे बढ़िया चीज़ ऐड की है, वो है सरसों का तेल। और यहाँ पे अगर आपके पास सरसों का तेल नहीं हो तो कोई दिक्कत की बात नहीं, यहाँ पे आप Refined Oil भी इस्तेमाल कर सकते हैं या देसी घी भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो 2 करची सरसों का तेल ऐड किया है भाई, इसको जला के मैंने अच्छी तरीके से ठंडा कर दिया ताकि कच्चापन निकल जाए।
और यहाँ पे जो है अब मैंने ऐड करी है भाई 4 बारीक कटी हुई प्याज। ज़्यादा बारीक तो नहीं कटी हुई है, थोड़ी सी बड़ी है, लेकिन अगर आपके पास प्याज मीडियम साइज़ की हो तो आप टोटल 5 लीजिएगा। यहाँ पे मेरे पास काफ़ी बड़ी प्याज थी तो यहाँ पे मैंने 4 लिए हैं। और इनको जो है अब हमें अच्छी तरीके से भाई सरसों के तेल में पकाना है जब तक इनका कलर जो है गोल्डन ब्राउन नहीं हो जाता। बहुत ही बढ़िया कलर आना चाहिए। तो जैसा कि आप देख सकते हैं भाई प्याज जो है अच्छी तरीके से पक चुकी है, बढ़िया तरीके से गोल्डन ब्राउन कलर जो है वो भी आ चुका है। तो अब बस हमें क्या करना है भाई, अब यहाँ पे हम ऐड करेंगे टोमेटोज़ को। तो यहाँ पे जो है ज़्यादा नहीं, बस एक टमाटर लिया है, लेकिन बहुत ही अच्छी क्वालिटी का टमाटर है, बहुत ही बढ़िया तरीके से लाल टमाटर है वो। तो इसे जो है मैंने प्याज के साथ ऐड कर दिया और इसको जो है अच्छी तरीके से हम पकने देते हैं, यानी कि टमाटर को अच्छी तरीके से गलाना है। जब तक हम जो है हमारा कुकर ठंडा हो गया हम इसे चेक कर लेते हैं। तो आप देख सकते हैं भाई मटन जो है यहाँ पे बढ़िया तरीके से गल चुका है और पानी देख सकते हैं आप भाई उसका कलर भी बदल चुका है, यानी कि सारे के सारे मटन के फ्लेवर्स जो है उसके अंदर आ चुके हैं। तो इस टाइम पे आप चेक करिएगा आपका मटन जो है वो अच्छी तरीके से गलना चाहिए। और यहाँ पे आप मटन को अलग निकाल दीजिएगा, पानी को अलग निकाल दीजिएगा। तो यहाँ पे जो है सबसे मेन बात ये होती है कि भाई मटन भुना बनाने में ज़्यादा पानी का इस्तेमाल ना किया जाए। तो इसलिए मैंने क्या किया, मटन को अलग ऐड कर दिया। आप देख सकते हैं मैंने एक अलग बोल में निकाल दिया है और इसी के साथ जो है मैंने पानी को भी अलग बोल में निकाल दिया है। लेकिन यहाँ पे मैंने ट्रिक क्या करी कि भाई मेरे को खड़े मसाले की ज़रूरत नहीं थी ग्रेवी के अंदर मैं ऐड करूँ, तो मैंने उसे सारे के सारे निकाल दिए थे। अगर आप चाहते हो कि खड़े मसाले ना आए, जैसे सबकी पसंद रहती है, तो वैसे आप निकाल भी सकते हो जब आप उसे प्रेशर कुकर में से निकालो। अब जो है यहाँ पे मैंने ऐड किया है वही 1 बड़ा चम्मच अदरक और लहसुन का पेस्ट हमारी ग्रेवी में। अच्छा, मुझे आपको एक चीज़ याद दिलानी कि भाई हमने ना तो ग्रेवी में कुछ नमक ऐड किया है ना कोई मसाले ऐड किए हैं, बस सीधा की सीधा हम जो है इसके अंदर अब मटन ऐड कर देंगे। तो भाई मटन को जो है ग्रेवी के साथ अच्छी तरीके से भूनना है और ये मटन जितना ज़्यादा भुनेगा उतना ही बढ़िया फ्लेवर देगा। तो बस आपको ये जो है मटन को अच्छी तरीके से ग्रेवी के साथ कम से कम 3 से 4 मिनट के लिए भूनना है। और आप देख सकते हैं कि भाई कलर जो है इसका वो अभी से बहुत अच्छा लगने लगा है। बस अब जो है यहाँ पे हम 1 चम्मच नमक ऐड कर देंगे। हमने 1 चम्मच पहले भी ऐड किया था, ये लास्ट जो है नमक हमने ऐड कर दिया है। और 2 बड़े चम्मच जो है यहाँ पे कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर मैं ऐड कर रहा हूँ। आप चाहें तो रेगुलर वाली जो घर वाली मिर्ची रहती है उसे ऐड करें, लेकिन 2 चम्मच बहुत ज़्यादा हो जाएगी, आप जो है 1.5 चम्मच ऐड करिएगा। अब उसके बाद जो है यहाँ पे मैं ऐड कर रहा हूँ भाई धनिया पाउडर। तो धनिया पाउडर जो है मैंने 2 चम्मच ऐड किया और एक आधा चम्मच भी ऐड किया है, यानी कि टोटल मैंने 2.5 चम्मच धनिया पाउडर का ऐड किया है। तो इन मसालों को ऐड करने के बाद भाई हमारी जो ग्रेवी है, जो मटन है, वो काफ़ी ज़्यादा सूख जाएगा, काफ़ी ज़्यादा मसाले आ चुके हैं और भाई पानी जो है वो बिल्कुल ना के बराबर है। तो इसलिए जो है अब यहाँ पे हम एक सीक्रेट इंग्रेडिएंट ऐसा ऐड करेंगे कि भाई जिससे हम लोग का मटन जो है उसका फ्लेवर बहुत ही बढ़िया होगा, बहुत ही मज़ेदार होगा। बस आप इसको एक बार अच्छी तरीके से मिक्स कर लेना। उसके बाद आपको लेना है एक कटोरी में दही।
दही को जो है अच्छी तरीके से फेंट लेना है कटोरे में ताकि कोई लम्स ना रहे। उसके बाद जो है आप उसको पूरा का पूरा मटन के अंदर ऐड कर देना। और आप देख सकते हैं कि भाई हम लोग ने जब मटन के अंदर ऐड किया है तो भाई इसका कलर जो है वो वाकई में बहुत अच्छा है, टेस्ट जो है इसका लाजवाब होगा फ्रेंड्स। बस आप इसको बढ़िया तरीके से मिक्स करना। और अभी एक दो चीज़ें मैं ऐसी बताऊंगा आपको जो कि बहुत ज़्यादा ज़रूरी हैं, बहुत ही अच्छा फ्लेवर देने के लिए। तो ये आप वीडियो बिल्कुल एंड तक देखना, क्योंकि इसमें जो है अभी हम लोगों ने एक चीज़ जो पहले से बचा के रखी है अब जो है हम वो ऐड करेंगे। तो अब जो है ग्रेवी काफ़ी ज़्यादा थिक हो गई है, तो मटन का मसाले वाला पानी जितना भी बचा हुआ था हमने वो लिया है। एक करची मैं अभी ऐड कर रहा हूँ और एक करची जो है मैं इसके बाद ऐड करूँगा। तो भाई यहाँ पे टोटल जो है मैंने 2 करची मटन का पानी था मसाले वाला वो लिया है। और अब जो है अगर आपके पास थोड़ा सा भी मटन का पानी बचाओ और आप चाहते हो कि भाई वो ऐड कर दो आप, तो बिल्कुल ऐड कर सकते हो, उसमें कोई दिक्कत की बात नहीं है। यदि अगर बच रहा है तो आप उसे बाद में भी इस्तेमाल कर सकते हो। तो अभी जो है मैंने इसको अच्छी तरीके से मिक्स कर लिया और भाई इसमें फाइनल इंग्रेडिएंट मैं अब ऐड करूंगा। तो यहाँ पे करारापन लाने के लिए भाई मैंने ऐड करी है कटी हुई हरी मिर्चें। तो हरी मिर्च को जो है मैंने गोल गोल काट लिया था, आप देख सकते हैं कितना बढ़िया तरीके से लग रही है। बहुत ही स्पाइसी फ्लेवर रहेगा लेकिन बहुत ज़्यादा टेस्टी रहेगा। उसी के साथ यहाँ पे मैं ऐड करूँगा काफ़ी ढेर सारा बारीक कटा हुआ धनिया। अब इसको जो है हम अच्छी तरीके से भाई मिक्स कर लेते हैं और आप देख सकते हैं कि भाई कलर जो है वाकई में बहुत अच्छा आ रहा है। लेकिन मैं आपको बताता हूँ कि अगर आप इसी तरीके से बनाएंगे तो भाई इसका टेस्ट भी बहुत अच्छा आएगा और सबको बहुत पसंद आएगा। बस अब यहाँ पे जो है हमें एक दो चीज़ें और ऐड करनी है, बस उसके बाद हम लोग का bhuna mutton जो है तैयार हो जाएगा। तो अब जो है यहाँ पे मटन को मिक्स कर लेने के बाद अब जो है हम ऐड करेंगे इसके अंदर 1 बड़ा चम्मच गरम मसाला का पाउडर। यहाँ पे मैंने 2 छोटे चम्मच इस्तेमाल किए हैं, यानी कि आप 1 बड़ा चम्मच गरम मसाले का ऐड कर दीजिएगा। उसी के साथ यहाँ पे 1 बड़ा चम्मच आप कसूरी मेथी भी लीजिएगा, उसे भी जो है आप ऐड कर दीजिएगा। अब यहाँ से आप देख सकते हैं वीडियो में ही कि भाई मटन जो है वो कितना बढ़िया लग रहा है देखने में। दोस्तों इसको जो है एक बार घर पे बनाना तो बिल्कुल बनता है और इसको जो है हम लास्ट टाइम फाइनली एक बार अच्छी तरीके से भाई मिक्स कर देते हैं। और अगर आपको बिल्कुल ऐसा ही सूखा हुआ मटन खाना पसंद है तो भाई आप बिल्कुल इसे ट्राई ज़रूर करना। इस रेसिपी को देखने के बाद भाई एक बार घर पे ट्राई करना तो बनता ही है। तो इसी के साथ यहाँ पे हमारा bhuna mutton जो है वो बिल्कुल तैयार है फ्रेंड्स बनके। आप इसे एक बार घर पे बनाइए, सबको बहुत पसंद आएगा। यहाँ पे जो है ग्रेवी काफ़ी ज़्यादा थिक है, ग्रेवी बिल्कुल ना के बराबर ही है, लेकिन ऐसा मटन जो है वो कम ही खाने को मिलता है। रेस्टोरेंट में तो, बाज़ार में तो मिलता ही नहीं है ऐसा, जो है सिर्फ घर पे बनाया जाता है। और ऐसा अगर आप बनाएं बिल्कुल इस तरीके से तो सबको जो है बहुत पसंद आने वाला है। तो वीडियो पसंद आया तो friends like and subscribe channel पे ज़रूर करिएगा। मैं आपके लिए नई नई रेसिपीज़ लेके आता रहूँगा। तो हम फिर मिलते हैं नई वीडियोज़ के साथ, तब तक के लिए गुड बाय।